Hello friends, good evening, कैसे हैं आप सब? तो जी एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है मंगलवार का और तारीख है तीस अगस्त और शाम का जो है वो टाइम हो गया है, शाम के बज गए साढ़े छः। और मैं अभी थोड़ी देर पहले ही यहाँ डॉक्टर के यहाँ से आई हूँ, थेरेपी वगैरह करा के, और अपना रूटीन जो है वो शुरू करते हैं। आज मैं बहुत टाइम के बाद कढ़ी बना रही हूँ और वो भी पकौड़े वाली कढ़ी बना रही हूँ। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, आ, वो लोग पता क्या करते हैं कि जब पकौड़े वाली कढ़ी बनाते हैं ना तो खाली वो एक बे-, बेसन का जो बैटर तैयार करते हैं ना तो बेसन के पकौड़े जो है वो बनते हैं। लेकिन हम मुझे वो है वो वाली कढ़ी नहीं पसंद, ना ही मेरे परिवार में किसी को पसंद है। तो मैं बनाती हूँ, जब कढ़ी बन रही है तो जो पकौड़े अलग से प्याज या आलू के बनते हैं ना, तो मैं प्याज के पकौड़े जो है वो बनाने वाली हूँ। और प्याज के पकौड़े ना ऐसा है कि थोड़े बहुत बच्चे भी खा लेंगे, बहुत टाइम से मैंने बनाए भी नहीं थे, और कढ़ी में भी जो है वो डल जाएंगे, दो दो बेनिफिट जो है वो होने वाले। तो यहाँ पर मैंने दही रख ली थी, लस्सी तो मेरे पास थी नहीं, थोड़ा सा पानी डाल के उसको लस्सी बना लिया और उसके बाद उसमें नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, ये सारी चीज़ें जो है वो मैंने मिक्स कर दी हैं। अच्छे से इसको मैं मिक्स कर दूँगी और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा पानी और मैंने इसमें मिलाया है। अब इसको रख दूंगी मैं बनने के लिए। आज जो है बहुत ही सिंपल तरीके से जो है वो मैं बनाने वाली हूँ। तो थोड़ा सा आज यहाँ पे ना तेल एक्स्ट्रा हो गया था, हो जाता है कभी कभी गड़बड़। तेज़ पत्ता डाल दिया, तीन चार मैंने लाल मिर्च जो सूखी साबुत होती है वो डाल दी है, थोड़ा सा जीरा डाल दिया है। और अभी इसमें मैं प्याज वगैरह कुछ नहीं डालने वाली हूँ। आज मैं डायरेक्ट सीधा जो है वो बनाने वाली हूँ, बिल्कुल सादी होती है ना कढ़ी, वो वाली कढ़ी जो मैं बनाऊंगी। साथ साथ में अभी तो जैसे अभी मैंने इसके अंदर बैटर डाला है, जब तक ये अच्छे से उबल नहीं जाती ना तब तक इसमें जो है एक अच्छा सा उफान नहीं आ जाता, इसको हिलाते रहो, नहीं तो कढ़ी जो है वो आ, फट जाएगी। तो जी इसलिए जो तीन से चार मिनट तक इसको रेगुलर करें, तब तक जो है साइड बाय साइड जो है आ, मैं अपना दूसरा बैटर जो है वो रेडी कर लूँगी। इसमें सिर्फ मैं बनाने वाली हूँ प्याज के पकौड़े और हल्की सी हल्दी डाल दी है, हरा धनिया सूखा धनिया डाल दिया है, नमक, लाल मिर्च और ये सारी चीज़ें जो है जितना भी हमारा मसाला वगैरह होता है वो जो डाल दिया। अभी इसमें डाल दूँगी प्याज, अच्छे से मिक्स जो है वो मैं कर दूँगी। अच्छा जी, आज मुझे बहुत बहुत सारे क्वेश्चन जो इकट्ठे हो गए जो जिसका मुझे आंसर करना है। आ, कल मैं कुछ क्वेश्चंस का आंसर कर पाई, कुछ का नहीं कर पाई। सबसे पहले क्वेश्चन आता है अनाया का, your kitchen counter top is exactly same as my kitchen, so please show me how organize your racks. जी कम से कम तीन से चार दिन पहले मैंने जो एक किचन टूर का वीडियो शेयर करा है, अदरवाइज आप शेयर कर जो है आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं Himank family vlog kitchen tour, तो आपको मिल जाएगा सारी चीज़ें वहाँ पर। अच्छा जो है आ, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन कल पूछा गया है कि दीप कोई तेल बता दो और शैम्पू बता दो। देखो जी तेल जो फ़िलहाल मैं यूज़ कर रही हूँ पिछले डेढ़ महीने से, डेढ़ पौने दो महीना तो ज़रूर हो गया होगा। मैं न्यूड का कैरेट सीड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। भाई बहुत ज़बरदस्त बढ़िया वाला तेल है। और शैम्पू अगर आप पूरी ना न्यूड की रेंज यूज़ करते हो ना, न्यूड का कंडीशनर भी आता है, न्यूड का शैम्पू भी आता है, न्यूड का लोशन भी आता है। थोड़ा सा महंगा ज़रूर होता है, लेकिन भाई जो ज़बरदस्त प्रोडक्ट है, बहुत ज़बरदस्त। अगर आप फेस केयर के लिए कुछ चाहते हो तो ममाअर्थ के प्रोडक्ट बहुत बहुत अच्छे हैं। और बस अभी जो है ना, अच्छा एक दो तीन क्वेश्चन कल ये भी आए थे कि जो है आपकी वॉइस जो है वो बहुत लाउड है। तो जी मेरी वॉइस मैक्सिमम व्यूवर्स को जो है मेरी जो लाउड वॉइस है वो पसंद है, इसलिए मैं थोड़ा सा तेज़ ही बोलती हूँ। अच्छा एक है ना सीमा हांडा जी का जो है वो क्वेश्चन क्या था, आपके चॉपर का नाम क्या और कितने टाइम से आप इसको यूज़ कर रहे हो। उनके जो है उन्होंने दस चॉपर खरीद लिए और दस के दस ख़राब हो गए। तो जी इस चॉपर को मैंने मीशो से लिया था, करीबन I think साढ़े तीन तीन साल ज़रूर हो गए हैं। फर्स्ट मेरा जो चॉपर था जिसको मैं आज तक यूज़ कर रही हूँ, कभी आज तक ख़राब नहीं हुआ है। और ये मेरे ख्याल से दो सौ ढाई सौ जब लॉकडाउन लगा हुआ था ना तब मैंने इसको ऑनलाइन मंगाया था। तो जी आ, मतलब आज तक मेरा तो जो है वो ख़राब नहीं हुआ। बस इसको ना जो बीच में वो लगाते ना जो जिससे वो कट होता है, प्याज या सारी चीज़ें कट होती है, तो उसको ना ध्यान से लगाओ। और जो धागा होता है ना जो खींचने वाला होता है उसको टाइट मत खींचो, मतलब ज़बरदस्ती मत करो उस धागे के साथ, नहीं तो धागा टूट जाएगा। अच्छा जी, अच्छा एक क्वेश्चन आता है कि दी आपने टी शर्ट कहाँ से खरीदी है? जी मैक्सिमम मैंने क्लोविया के दो होल जो है आप लोगों के साथ शेयर करे हैं। जो मैं नाइट ड्रेसेस वगैरह मैंने अभी ली हैं, टी शर्ट्स वगैरह पजामा कुछ लिया है, तो वो आजकल जो है वो मैंने वहीं से लिया है, जो क्लोविया से जो है वो मैंने ख़रीदा है। अभी कड़ी वगैरह सारी चीज़ें बनकर रेडी हो गई हैं। और मुझे बहुत सारे क्वेश्चन जो है तेल शैम्पू के बाद फेस वॉश के बारे में जो वो पूछा गया था, उसको मैं आज आपको दिखा ही दूंगी कि मैं जो है वो कौन सा फेस वॉश जो है यूज़ कर रही हूँ, ममाअर्थ का भी और नॉर्मल भी मैं कौन सा यूज़ कर रही हूँ, जो बेस्ट होगा ना वो मैं आपको बताऊँगी। अच्छा जी, एक इंस्टाग्राम की आईडी मेरे से पूछी गई थी कि इंस्टाग्राम आईडी क्या है। जी मेरे इंस्टाग्राम आईडी जो है सोनी मलिक टू फोर है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे सर्च करेंगे सोनी मलिक टू फोर तो जी आपको जो है आ, मेरी आईडी मिल जाएगी। अच्छा एक नैतिक शर्मा जी का कमेंट आईडी जो है वो कमेंट है, दी आपके हस्बैंड पहले कहाँ जॉब करते थे जो अब यहाँ पर ट्रांसफ़र हुई है। तो जी मेरे हस्बैंड पहले भी हरियाणा पुलिस में थे, अब भी हरियाणा पुलिस में ही है। पहले किसी और ज़िले में ड्यूटी थी, अभी जो है हमारे पास में ही जो है वो आ गई है, इसीलिए। अच्छा वुडन की अलमारी का, सॉरी वुडन की अलमारी कह रही हूँ, वो हमारी जो है लोहे वाली अलमारी, उसका ना प्राइस पूछना जो है वो मैं भूल गई थी, तो मैं प्राइस जो है आज शाम को पक्का पूछ के और मैं ज़रूर बता दूंगी। और एक सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट कमेंट का जो है वो मुझे जवाब देना है उनका, उन्होंने अपने वे में एक्सप्लेन किया कि आप पहले ये काम करें बाद में वो काम करें, पता नहीं शायद उन्होंने पहली बार मेरा वीडियो देखा है तो इसलिए वो कुछ इस तरह की चीज़ें समझ पा रहे, पता नहीं उन्होंने सही समझा या गलत समझा। अभी नेक्स्ट मॉर्निंग जो है वो हो गई है, तो जी मैं सबसे पहले ना सारे व्यूवर्स को पता है कि उन्होंने कहा कि आप सबसे पहले किचन का काम ख़त्म करो कम्प्लीटली, उसके बाद झाड़ू पोछा करो, ये करो वो करो। तो जी एग्जैक्ट वही रूटीन है जो मैंने आपको साथ जो वो शेयर करा, मेरा वही रूटीन है। लेकिन बहुत बार क्या होता है परिवार के हिसाब से, बहुत बार क्या होता है बच्चों के हिसाब से जो है हमें अपना रूटीन जो है वो चेंज करना पड़ जाता है। अदरवाइज सबसे पहले मैं किचन के काम ख़त्म करती हूँ और उसके बाद जो है बाकी के झाड़ू पोछा वगैरह पहले किचन के काम ख़त्म करती हूँ, फिर झाड़ू लगता है, फिर बाद में पोछा लगता है। सारा किचन एकदम मेरा क्लीन। अभी देखो अभी मॉर्निंग हुई है, किचन आप मेरा देख सकते हो एकदम नीट एंड क्लीन है, बिल्कुल खाली साफ़ सुथरा। ऐसे किचन में काम करने में मज़ा भी आता है। और आप ये सोचो कि आज सुबह सुबह ये मैगी का पैकेट लेके क्यों वो लगी हुई, आज मैंने कोई भी ब्रेकफास्ट वगैरह क्यों नहीं बनाया, क्योंकि क्या था कि वरुण बोला कि आज मेरे को खाना नहीं लेकर जाना। वो पिछले कुछ टाइम से ज़िद कर रहा है कि उसको मैगी लेकर जानी है और मुझे ये आइडिया नहीं है कि मैगी स्कूल में अलाउड है या नहीं है, क्या चक्कर है, क्योंकि उसने ये बोला कि मम्मी एक बच्चा लेकर आता। मैंने उसको मना भी किया, बेटा नहीं आ, क्या है ना लंच टाइम तक मैगी जो खाने लायक रहती नहीं है, लेकिन वो माना नहीं। फिर मैं सोचा सुबह सुबह बच्चे को क्यों रुलाना, इतने टाइम से वो बोल रहा है तो आज मैं दे देती हूँ, उसको भी अक्ल लग जाएगी अगर ख़राब हुई नहीं हुई, उसे खाई जाएगी कि नहीं खाई जाएगी। तो वो एक बार में ही ऐसा, बहुत बार ऐसा होता है ना कि हम किसी को चाहे कितना भी समझा ले, चाहे बच्चा बड़ा है कोई भी है, हम कितना भी समझा ले, लेकिन वो करता अपनी मर्ज़ी का ही है। तो मैंने सोचा लो आज मैं दे देती हूँ, और पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं लंच में मैगी दे रही हूँ, लेकिन हिमांक को मैंने लंच में मैगी नहीं दी, मैंने सिर्फ वरुण को दी थी। हिमांक को मैंने वही नॉर्मल रोटी बना के दी, सब्ज़ी बना कर दी, सारे काम जो है वही किए हैं। अभी साथ साथ में मैं आटा छान लेती हूँ क्योंकि मुझे सब्ज़ी रोटी तो बनानी ही है, हिमांक के पापा भी जाएंगे ड्यूटी पे, और फिर उसके बाद हिमांक का भी जो है लंच पैक करना है। यहाँ पर एक फ्रूट मैंने पैक कर दिया है ताकि वरुण का पेट अच्छे से भर जाए, पता नहीं मैगी उसको फिर अच्छी लगेगी कि नहीं लगेगी, कहाँ जहाँ तक मेरा आइडिया वो इकट्ठी हो जाती है ना तो खाने लायक नहीं रहती है फिर। बस साथ साथ में जो अभी ये थोड़ी सी और ठंडी हो जाएगी तो इसको मैं पैक कर दूँगी। पानी की बोतल वगैरह सारी चीज़ें भर कर जो है वो मैंने रख दी हैं, आटा लगा कर रख दिया आप थोड़ी देर के लिए, क्योंकि अभी रोटियाँ बनाने में टाइम है तो आटे को मैं फ्रिज में रख दूँगी। और सूखा आटा जो मैंने एक प्लेट में जो है वो रख दिया है। और अभी मैं आई हूँ रूम में हिमांक को उठाने के लिए, हिमांक अभी तक सो ही रहा था। ये करीबन जो है पौने सात बजे का टाइम जो है वो हो गया था, तो वो उठ ही नहीं रहा था। मुझे ये पता था चाहे मैं उसको उठाऊँ चाहे ना उठाऊँ, सवा सात या सात बीस तक ये अपने आप सोकर उठ जाएगा। तो मैं चुपचाप वहाँ से मैं चली गई, मुझे पता था कि ये अपने आप उठ कर आ जाएगा और पाँच मिनट के अंदर अंदर वो अपने आप ही उठकर जो है वो बाहर आ गया था। और आज सबसे पहले जैसे मैंने कल आपको बताया था, इतनी ज़बरदस्त वाली गर्मी है, चुभती है भाई, पसीने या गर्मी का जो कुछ भी होता है वो चुभता है। तो मैंने सोचा कि बच्चे जा चुके हैं, हिमांक के पापा अभी गए नहीं हैं, बच्चे दोनों चले गए थे। तो आज सबसे पहले मैं बालकनी की क्लीनिंग जो है वो कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पे इतनी ज़बरदस्त धूप जो है वो आती है बहुत ज़्यादा। और एक चीज़ और भी थी बालकनी क्लीनिंग करने का, यहाँ पर जो एसी का बाहर पंखा जो लगा हुआ ना, उसके ऊपर जो कबूतर ने घोंसला बना लिया कि क्या कर लिया। इस बालकनी में ना अभी तीन चार दिन से क्या हो रहा है, मैं बहुत अच्छे से क्लीन तो कर रही हूँ, लेकिन फिर वही कबूतर बीट कर देते हैं और वो बहुत ज़्यादा गंदा जो है वो लगता है। फिर मैं इसलिए इसको रगड़ रगड़ के अच्छे से धो रही हूँ, अच्छे से क्लीन जो है वो मैं कर रही हूँ। अच्छे से हो गया तो ठीक है, नहीं तो थोड़ा बहुत पानी डाल के मैं रख दूँगी इसको, फिर से जो है वो अच्छे से मैं क्लीन कर दूँगी। और वॉशिंग मशीन आज नहीं तो कल आई थिंक देखती हूँ, आज मैं ये नहीं, आज नहीं हुआ तो कल पक्का जो है इसको मैं ऊपर छत पे चढ़वा लूँगी। और कपड़े धोने का जो मेरा मॉर्निंग का रूटीन था वो मैं चेंज कर दूँगी। मॉर्निंग का रूटीन मेरा एकदम ख़त्म हो जाएगा, कपड़े मैं फिर शाम को ही धुलूँगी, क्योंकि सुबह धूप बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, सुबह इतना टाइम नहीं होता और फिर उसके बाद जो है घर के कामों में बहुत ज़्यादा लेट जो है वो हो जाता है। तो बस अभी जो है यहाँ पर हिमांक के पापा रेडी हो रहे थे, तब तक मैंने सोचा कि और जितना भी मेरे पास टाइम है, क्योंकि सब्ज़ी वगैरह भी बन गई थी, आटा भी लग गया था, सिर्फ रोटियाँ सेकनी थी, तो मैं बिस्तर वगैरह ठीक कर लेती हूँ। बच्चों ने जो कपड़े निकाले थे वही टावल भी वहीं पर पड़ा है, कपड़े भी वहीं पर पड़े हैं। तो ये सारा सामान जैसे रात को वरुण यहाँ पर अपनी राइटिंग का कुछ कर रहा था, मैम ने दिया था, कोई Hindi वाली मैडम ने काम दिया था पाँच पेज लिखने के लिए, लेकिन उसने पाँच पेज किए ही नहीं, उसने शायद तीन किए, ढाई किए, पता नहीं कितने किए, मुझे ध्यान नहीं आ रहा। और फिर जो है अभी जो है मेरे पास टाइम है, तो मैं सोचा कोई ना आ, मैं थोड़ी सी जो है अपने बालों में मालिश कर लेती हूँ। ये वही मैं तेल जो है मैं यूज़ कर रही हूँ, ये न्यूड का है, कैरेट सीड ऑयल। और मालिश करके हल्के हल्के हाथों से जो है वो मसाज करनी है। और उसके बाद जो है जब मेरा काम ख़त्म हो जाएगा ना, तब मैं जो है बाद में आ, मैं नहाऊंगी, तब हेयर वॉश कर लूँगी। साथ में फिर जो है मेरी बुआ सास का फ़ोन आ गया था, मैं उनसे बातों में लग गई। तो और मैं जब भी किसी से बात करती हूँ ना फ़ोन पे, मैं एक जगह खड़ी नहीं रह सकती, मैं घूम घूम के जो है वो बात जो है वो करती हूँ। अभी जो झाड़ू निकाल देती हूँ क्योंकि खाना वगैरह सारी चीज़ें बन गई है, मैंने नहीं खाया, मैं नहाने के धोने के बाद जो है वो बाद में खाऊंगी। हिमांक के पापा ने खा लिया लेकिन वो अभी तक गए नहीं थे। हम लोग कुछ जो है वो बातें वो डिस्कस कर रहे थे, कुछ काम था। और ये देखो आज बहुत टाइम के बाद मैंने फ्रिज को खिसकाया और कितनी जो है धूल मिट्टी यहाँ से निकली है। मतलब वो हो जाता है ना किसी भी सामान के पीछे लफूसड़े से लफूसड़े से मिल लग रहा है, वो वाली चीज़ जो है वो मिल रही थी। तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार इसको हटा के अच्छे से क्लीन कर दूँ, क्योंकि मैंने दो तीन दिन पहले मैं जब मैं इसके पीछे साफ़ कर रही थी ना, जहाँ तक मेरा हाथ जाता मैं कर देती थी, लेकिन मेरे को ये दिखाई दे गया। तो फिर मेरे मन में ये हुआ कि नहीं, मैं एक बार इसको अच्छे से ना खोल के हटा के अच्छे से जो है वो क्लीन कर लेती हूँ। और आज क्लीनिंग रूटीन है अच्छे से, तो साथ साथ में जाले वगैरह सुबह सुबह झाड़ लेती हूँ। सुबह का क्लीनिंग रूटीन भी हो जाएगा अच्छे से, क्योंकि ऊपर से नीचे तक जाले भी काफ़ी सारे जो हैं वो लगे हुए हैं। तो मैंने पूरे घर के ऊपर के भी नीचे के भी जाले वो आ, उतार दिए। अच्छा एक ना कमेंट आया था नीचे से, अभी मुझे याद आ गया है।
एक तो सिलेंडर देखो, कोई पूछ रहे थे दो तीन दिन पहले सिलेंडर कहाँ रखा है, तो जी देख लो सिलेंडर ये है, ये जो जीने के नीचे का एरिया है उसमें सिलेंडर भी है और साथ साथ में यहाँ पर पानी वाली मोटर भी है। और यहाँ पर है ना, पता नहीं मेरे को इसको मैं साफ़ कर रही थी और इसको हिलाने के चक्कर में ये जो होता है ना हिल गया और इसको मैंने निकाल के दोबारा डाला। और अभी लगा लेते हैं पोछा। और नीचे के रूम का पूछ रहे थे, नीचे आप नीचे क्यों नहीं रहते हो? भाई नीचे ये गेस्ट रूम है और बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि हमें नीचे रहना, जब सारा सामान ऊपर है तो भाई नीचे खाली खाली अजीब सा लगता है, आवाज़ भी फिर गूंजती है। और पार्किंग का मैं मैक्सिमम ये पार्किंग वगैरह है, शाम को बच्चे खेलते हैं और बस इसीलिए जो हम ऊपर रहते हैं, क्योंकि किचन भी ऊपर है, सारे रूम ऊपर है, सारा सामान ऊपर है। नीचे तो बस ये शाम को बच्चे खेलते हैं, थोड़ा उठते बैठते हैं। यहाँ पे चेयर वगैरह लगी हुई है, गांव से कोई मान ले आ जाए, बेड वगैरह जो है वो लगा के रखा हुआ है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। बस पोछा लगा लेते हैं। उसके बाद मैं आपको फेस वॉश का भी दिखाऊंगी, दो फेस वॉश मैं आपको दिखाने वाली हूँ। हेलो जी, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से वेलकम है। तो जी अभी जो नेक्स्ट मॉर्निंग हो गई है, यानी वेडनेसडे मॉर्निंग, वेडने मॉर्निंग नहीं आफ्टरनून होने वाला है, क्योंकि सवा ग्यारह का टाइम हो गया है और वीडियो एडिट हो गई है, बस अपलोड करनी अभी बाकी है, लेकिन ये वाली क्लिप ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो जी एक तो मेरे से पूछा गया था फेस वॉश के बारे में, तो ममाअर्थ का फेस वॉश कौन सा आप यूज़ करते हो? तो मैं ये वाला यूज़ करती हूँ ममाअर्थ का। ये देखो बिल्कुल खाली जो है वो हो गई है, ये थोड़ा सा बाकी है नीचे नीचे के हिस्से में थोड़ा सा जो है वो बाकी है। ये है ममाअर्थ का ubtan face wash with turmeric and saffron. ये लो स्क्रीनशॉट अगर जिसको चाहिए लेना है तो वो आप ले लो यहाँ से। तो ये वाला मैं यूज़ कर रही हूँ, ये वाला मैं डेली बेसिस पे यूज़ नहीं करती हूँ, ये वाला मैं जो है वीक में एक बार यूज़ करती हूँ, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर क्या है स्क्रब के जो जैसे वो दाने नहीं होते स्क्रब वगैरह करते हैं, तो इसमें वो दाने हैं इसके अंदर, तो डेली बेसिस पे करना ठीक नहीं रहेगा, इसको वीक में एक बार करती हूँ। अगर आपको डेली बेसिस का कोई चाहिए है आपको फेस वॉश, तो ये वाला यूज़ कर सकते हैं आप। इसमें हिमालय का नीम फेस वॉश, हिमालय के और भी फेस वॉश आने शुरू हो गए, एक आंवला का आता है, आ, हाँ आव, नहीं रीठा आंवला नहीं, आ, वो आता है पता नहीं कौन सा आता तो है, वो वाला अच्छा नहीं है, मतलब एलोवेरा का, एलोवेरा का वो अच्छा नहीं है। मैं ये हिमालय का फेस वॉश जो है नीम का, ये करीबन तेरह चौदह साल से यूज़ कर रही हूँ मैं इसको। डेली बेसिस पे अगर आप ये को यूज़ करना चाहते हो तो ये वाला बेस्ट है, ये ले सकता है। अच्छा, शैम्पू के बारे में पूछा गया था, अगर आप न्यूड का यूज़ करो तो बहुत अच्छा है, न्यूड की सारी रेंज बहुत अच्छी है और मैं वो भी यूज़ कर रही हूँ करंटली। जो है वो ऐसा नहीं होता कि फिर एक साथ बहुत सारे यूज़ करे जाएं। अभी मेरा लोरियल का ख़त्म हुआ है, अभी करंटली मैं यूज़ कर रही हूँ कुछ टाइम से। ये स्टैमियो का है, ये देखो, ये आंवला भृंगराज विद बादाम रोगन शैम्पू, ये वाला शैम्पू जो फिलहाल मैं यूज़ कर रही हूँ। और आप देख सकते हो इसकी क्वांटिटी कितनी जो है वो खाली हो गई, इतना हो गया ये।
तो आज भी मैं इसको यूज़ करने वाली हूँ। तो ये वाला मैं यूज़ कर रही हूँ। है थोड़ा सा महंगा, ये साढ़े चार सौ रुपये का है। अगर डिस्काउंट वगैरह कुछ चला हुआ होगा तो आप देख लेना, अदरवाइज़ दो सौ एम एल की ये बॉटल है और बहुत अच्छा है भाई, बहुत अच्छा है ये। और आंवला रीठा वैसे भी बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये फ़िलहाल मैं ये यूज़ कर रही हूँ। आप आई थिंक आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर मैंने कर दिया है। कुछ रह गया होगा तो मुझे बता देना, कल मैं एक्सप्लेन कर दूंगी। vlog एंड करूंगी यहीं पे। जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को दबा देना। Thank you so much for watching my vlog. Thank you.